Good evening guys, welcome to Chemistry Rocks. Guys आज हम करेंगे organic chemistry का वो पार्ट जो सबसे इजी है। organic chemistry के अंदर जैसा कि आपको पता है बच्चों, नॉर्मली ये अजम्पशन है कि रिएक्शंस ही रिएक्शंस हैं, लेकिन ऑर्गेनिक पार्ट केमिस्ट्री का एक पार्ट ऐसा भी है जो रीजनिंग का पार्ट है, जो रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं organic chemistry के अंदर, उनके अंदर कोई रिएक्शन लिखने की जरूरत नहीं होती, सिर्फ रीजन पूछे जाते हैं। तो पूरी organic chemistry के chapter wise halo alkane and halo arene, alcohol, phenol, ether, सारे चैप्टर्स के रीजनिंग के क्वेश्चन जो मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं हमारे इस सीबीएसई के बोर्ड एग्जाम के लिए, वो मैं आपको सारे के सारे बताने जा रहा हूँ, एक्सप्लेन करूंगा सारे क्वेश्चंस। इनसे बाहर कोई क्वेश्चन रीजनिंग का नहीं आएगा ऑर्गेनिक का, ऐसी हम एक्सपेक्टेशन करते हैं, तो इनको जरूर कर लीजिएगा क्योंकि इनके अंदर ज़्यादा टफ काम नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चंस हैं हमारे ये, इनके अंदर कोई रिएक्शंस नहीं होती बेसिकली, सबसे बड़ी बात ये है बच्चों। तो जैसे बच्चों हमारा पहला हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर, हमारा जो चैप्टर है हेलो एल्केन्स हेलो एरीन्स, उसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हमारा अगर आप देखें तो why halo alkanes are immiscible in water. जो हेलो एल्केन्स हैं वो वाटर में इमिसिबल क्यों होते हैं, वाटर में डिजोल्व क्यों नहीं होते? उसका रीज़न ये है बच्चों, क्योंकि हेलो एल्केन्स वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं करते, they do not form hydrogen bonds with water. ठीक है बच्चों, एक organic chemistry के अंदर एक बहुत अच्छी बात है आप याद रखना, <clears throat> जो भी चीज़ वाटर में सॉल्यूबल हो रही है, जो भी चीज़ वाटर में सॉल्यूबल हो रही है, अगर वो कह रहा है कोई चीज़ वाटर में सॉल्यूबल हो रही है तो आप बता देना वो वाटर के साथ इसलिए सॉल्यूबल हो रही है क्योंकि वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करती है। और अगर कोई चीज़ वाटर में सॉल्यूबल नहीं है, इमिसिबल है, तो इसका मतलब आप बता देना वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं करती। तो ये पहला क्वेश्चन हमारा हो गया बच्चों, इसके बारे में मैंने बता दिया कि हेलो एल्केन्स वाटर में सॉल्यूबल क्यों नहीं है, इमिसिबल क्यों है, क्योंकि वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं करते। ऐसे एक क्वेश्चन पूछ लेता है अल्कोहल में, अल्कोहल वाटर में सॉल्यूबल क्यों है, क्योंकि वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं। सेकंड क्वेश्चन बच्चों, सेकंड क्वेश्चन है हमारा Grignard reagent should be prepared under anhydrous conditions, why? Grignard reagent को बच्चों हमें एनहाइड्रस कंडीशंस में बनाना होता है। एनहाइड्रस कंडीशन का मतलब वाटर नहीं होना चाहिए वहां पर। क्यों नहीं होना चाहिए, ये रीजन देना है आपको, क्योंकि बच्चों in presence of water it form alkane, क्योंकि वाटर की प्रेजेंस में ये एल्केन बना लेता है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मूला होता है बच्चों हमारा आर एम जी एक्स, और अगर इसकी रिएक्शन करा दी जाए वाटर के साथ, वाटर होता है हमारा H positive O H negative, तो होता क्या है बच्चों, आर जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का आर है वो एच के साथ मिलके, ये आर और एच मिल जाते हैं और आर और एच मिलके हमारे बना लेते हैं आर एच। आर एच का मतलब होता है बच्चों, आर एच का मतलब होता है एल्केन, तो एल्केन बन जाता है। इसलिए हमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को वाटर से दूर रखना चाहिए, एनहाइड्रस कंडीशन में बनाना चाहिए, because in presence of water it form alkane.
ठीक है बच्चों, third question, dipole moment of chlorobenzene is lower than cyclohexyl chloride. आपसे ये कहता है कि डाइपोल मोमेंट है जो क्लोरोबेंजीन की वो साइक्लोहेक्साइल क्लोराइड से कम है, साइक्लोहेक्साइल क्लोराइड से हमारी छोटी होती है, डाइपोल मोमेंट कम होती है। क्यों कम होती है बच्चों? उसका रीजन ये है बच्चों, डाइपोल मोमेंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu is equal to Q cross D. D होता है हमारा यहाँ पर डिस्टेंस यानी कि साइज, बॉन्ड लेंथ। अब होता है क्या है बच्चों, किस में कंपेयर करा रहे हैं, हम आपसे कंपेयर करा रहे हैं एक तो क्लोरोबेंजीन में, ये हो गई हमारी क्लोरोबेंजीन, बेंजीन के ऊपर सी एल, और एक हो गया हमारा साइक्लोहेक्साइल क्लोराइड, ये हो गया साइक्लोहेक्साइल क्लोराइड। या आपको ये बेन-, क्लोरोबेंजीन की मिथाइल क्लोराइड से भी कंपेयर करा सकते हैं, methyl chloride C S three C L. वो ये कह रहे हैं कि क्लोरोबेंजीन की जो डाइपोल मोमेंट है बच्चों वो कम है। क्यों कम है? क्योंकि आपको पता है बच्चों क्लोरोबेंजीन के अंदर क्या होता है, क्लोरोबेंजीन में ये डबल बॉन्ड, क्लोरोबेंजीन में क्या हुआ बच्चों, ये डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड और हेलोजन के पास होते हैं लोन पेयर। तो यहाँ पर कॉन्जुगेट सिस्टम आ जाता है और कॉन्जुगेट सिस्टम की वजह से यहाँ पर रेजोनेंस होती है हेलोएरीन में, और रेजोनेंस की वजह से बच्चों लोन पेयर शिफ्ट होता है, तो यहाँ पर आ जाता है डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड की जो लेंथ होती है बच्चों, यानी कि जो डी होता है डबल बॉन्ड का, बॉन्ड लेंथ जो होती है वो छोटी होती है। तो आप देख सकते हैं बच्चों, जब मैं दोबारा बताता हूँ, डाइपोल मोमेंट का formula mu is equal to Q cross D. जो क्लोरोबेंजीन है, बेंजीन वाला पार्ट है, उसके अंदर आप देख सकते हैं कि रेजोनेंस की वजह से यहाँ पर क्या आ जाता है, यहाँ पर रेजोनेंस की वजह से यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाता है, और डबल बॉन्ड की वजह से ये डी क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, और डी जब छोटा हो जाएगा तो म्यू जो डाइपोल मोमेंट है वो भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो आप इसका आंसर बहुत ईजिली लिख सकते हैं कि जो डाइपोल मोमेंट है क्लोरोबेंजीन की वो साइक्लोहेक्साइल क्लोराइड से कम होती है, या मिथाइल क्लोराइड से कंपेयर कराता है तो मिथाइल क्लोराइड से कम होती है, क्योंकि क्लोरोबेंजीन में रेजोनेंस की वजह से डबल बॉन्ड आ जाता है, डबल बॉन्ड की लेंथ कम हो जाती है, डी छोटा हो जाता है, इसलिए डाइपोल मोमेंट भी छोटी हो जाती है। ठीक है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थर्ड हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों, ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट दिया हुआ है कि बॉइलिंग पॉइंट का जो ऑर्डर होता है वो ये होता है कि सबसे ज़्यादा आयोडोबेंजीन, उसके बाद ब्रोमोबेंजीन, उसके बाद क्लोरोबेंजीन, उसके बाद फ्लोरोबेंजीन। ऐसा क्यों आपसे? <clears throat> क्योंकि बच्चों आयोडीन का साइज सबसे बड़ा, उसके बाद ब्रोमीन, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद फ्लोरीन, क्योंकि जितना बड़ा साइज होता है उतनी ही ज़्यादा वीक वंडरवाल फोर्सेज होती हैं और उतना ही ज़्यादा होता है बॉइलिंग पॉइंट। तो अगर हम कंपेयर करें क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, फ्लोरोबेंजीन, आयोडोबेंजीन में, तो सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट आप देख सकते हैं बच्चों किसका होता है, आयोडोबेंजीन का होता है, क्योंकि सबसे बड़ा साइज, सबसे ज़्यादा वीक वंडरवाल फोर्स, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट। सिमिलरली बच्चों अगर आपसे कहे कि methyl chloride, methyl bromide, methyl iodide, इन सब में बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा किसका होगा, मिथाइल आयोडाइड का होगा, क्योंकि आयोडीन का साइज बड़ा है। दूसरी बात बच्चों, बॉइलिंग पॉइंट में आपको एक बात और याद रखनी है आ, इसी में कंपेयर करा लेता है हमारा हेलो एल्केन हेलो एरीन के अंदर। मान लो आपको ये दिया है, एक तो आपको मेटा डाइक्लोरो पैरा डाइक्लोरोबेंजीन दिया है, एक आपको ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन दिया है और एक आपको मेटा डाइक्लोरोबेंजीन दिया है। तो ध्यान रखेंगे बच्चों, सबसे ज़्यादा जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो पैरा वाले का होता है। क्यों होता है बच्चों? पैरा वाला जो होता है हमारा सिमेट्रिकल होता है, तो सिमेट्रिकल होने की वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है। सिमेट्रिकल होने की वजह से इसमें स्ट्रॉन्ग फोर्सेज एग्जिस्ट करती हैं और स्ट्रॉन्ग फोर्सेज एग्जिस्ट करने की वजह से इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। तो पैरा वाले का मेल्टिंग पॉइंट बच्चों ज़्यादा होता है ऑर्थो वाले से या मेटा वाले से। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा बॉइलिंग पॉइंट का याद रखेंगे आप। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं बच्चों, हमारा फिफ्थ क्वेश्चन हमारा हेलो एल्केन हेलो एरीन का, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है बच्चों, the treatment of alkyl chloride with aqueous KOH leads to the formation of alcohol, but in the presence of alcoholic KOH there is formation of alkene. जब हम एल्काइल क्लोराइड की रिएक्शन करते हैं एक्वस KOH के साथ तो हमारा अल्कोहल बनता है, जबकि अल्कोहलिक KOH के साथ एल्कीन बनता है। ऐसा क्यों बच्चों? आपने रिएक्शन देखी होगी, ये वाली आपने रिएक्शन देखी होगी, अगर आप देखी हो तो रिएक्शन ये वाली अपने बहुत आती है, रिएक्शन कन्वर्जन में भी बहुत काम आती है। जैसे अगर हम क्या करते हैं बच्चों, कोई भी हमने एल सी एल्काइल हैलाइड ले लिया, C H three C H two C L ले लिया, अगर इसमें हम एक्वस एन ए ओ एच या एक्वस के ओ एच डालते हैं तो एक्वस वाले केस में क्या होता है, सी एल की जगह पर ओ एच आ जाता है, अल्कोहल बन जाता है, प्रोडक्ट बनता है हमारा C H three C H two O H. Similarly बच्चों, अगर हम यहाँ पर <clears throat> aqueous के ओ एच ना लेके अगर हम लेते हैं यहाँ पर C H three C H two C L और मैंने एक्वस ना लेके बच्चों यहाँ पर क्या ले लिया, अल्कोहलिक के ओ एच ले लिया, तो अल्कोहलिक वाले मीडियम के अंदर क्या होता है बच्चों, यहाँ पर डीहाइड्रोहेलोजिनेशन होता है, मतलब एलिमिनेशन होता है, मतलब एल्कीन फॉर्म होता है। एक कार्बन से तो बच्चों हमारा एक कार्बन से तो हेलोजन निकल जाता है, इस वाले कार्बन से हेलोजन निकल गया, उससे नेक्स्ट कार्बन से हाइड्रोजन निकल जाता है और इनके बीच का सिंगल बॉन्ड कन्वर्ट हो जाता है डबल में। मतलब यहाँ क्या बचता है बच्चों, यहाँ बचता है सी एच टू, क्योंकि एक एच निकल गया, और यहाँ सिंगल बॉन्ड की जगह पे क्या आ गया, डबल बॉन्ड, यहाँ भी क्या बचा, सी एच टू बचा, और यहाँ से बच्चों इसका एच और इसका सी एल एच सी एल निकल जाता है। तो ऐसा क्यों होता है बच्चों? ऐसा इसलिए होता है, ये पूछना चाह रहा है कि एक्वस मीडियम के अंदर अल्कोहल बनता है और अल्कोहलिक मीडियम के अंदर एल्कीन बनता है, ऐसा क्यों होता है? इसका आंसर आप लिखेंगे बच्चों, because in aqueous medium the reaction goes with the substitution path. Aqueous medium के अंदर जो रिएक्शन प्रोसीड होती है बच्चों, सब्स्टिट्यूशन पाथ से प्रोसीड होती है। आप देखते हैं Cl की जगह पर OH आ गया सीधा, तो सब्स्टिट्यूशन हुआ। और लेकिन हमारा अल्कोहलिक मीडियम के अंदर जो रिएक्शन प्रोसीड होती है बच्चों, अल्कोहलिक मीडियम के अंदर जैसे आपने देखा C H three C H two C L और आपने अल्कोहलिक के ओ एच डाला था, तो अल्कोहलिक मीडियम के अंदर जो रिएक्शन प्रोसीड हुई बच्चों वो एलिमिनेशन पाथ से प्रोसीड होती है। मतलब यहाँ से एक Cl निकलता है, हैलोजन निकलता है, उससे नेक्स्ट कार्बन से एक हाइड्रोजन निकलता है और C H two double bond C H two आ जाता है। तो इसका आंसर यही है कि एक्वस मीडियम में रिएक्शन सब्स्टिट्यूशन पास से जाती है, इसलिए अल्कोहल बन जाता है। रिप्लेसमेंट होती है, Cl की जगह पे OH आ जाता है। लेकिन हमारी अल्कोहलिक मीडियम के अंदर, बेसिकली अल्कोहलिक मीडियम के अंदर रिएक्शन कौन से पास से जाती है, एलिमिनेशन पास से जाती है और हमारा एल्कीन फॉर्म होता है बच्चों, एल्कीन फॉर्म होता है। ठीक है बच्चों, तो ये आपको इतना याद रख लेना है। उसके बाद अगर हम चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। Why haloarenes are less reactive than haloalkanes towards nucleophilic substitution reactions. जो हेलो एरीन्स हैं वो लेस रिएक्टिव होते हैं हेलो एल्केन के लिए से। इसका रीज़न क्या है बच्चों, हेलो एरीन अभी मैंने बताया था जो हेलो एरीन्स होते हैं, हेलो एरीन का मतलब ये हुआ बच्चों बेंजीन वाले हेलो एरीन्स, मतलब बेंजीन वाले, जैसे ये हमारा हेलो एरीन है क्लोरोबेंजीन, जैसे ये क्लोरोबेंजीन है बच्चों। और इसके अंदर क्या होता है, double bond single bond lone pair, जैसे ये दोबारा यहाँ दिखाता हूँ बच्चों में, ये हेलो एरीन है और यहाँ पर double bond single bond lone pair की वजह से, यहाँ पर रेजोनेंस की वजह से बच्चों यहाँ पर क्या आ जाता है, डबल बॉन्ड आ जाता है। और डबल बॉन्ड आने की वजह से ये लेस रिएक्टिव होते हैं, क्योंकि डबल बॉन्ड को ब्रेक करना क्या होता है बच्चों, बहुत डिफिकल्ट होता है। तो ये बहुत सिंपल सा रीजन है कि why haloarenes are less reactive than haloalkanes. Haloarenes ज़्यादा लेस रिएक्टिव क्यों होते हैं हेलो एल्केन से, क्योंकि वहाँ पर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है ड्यू टू रेजोनेंस। ठीक है बच्चों, उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, although chlorine is electron withdrawing yet it is ortho and para directing why. जो क्लोरीन है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, फिर भी वो ऑर्थो और पैरा पर अटैक करवाता है, क्यों? इसका रीजन भी बहुत आसान है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी क्वेश्चन है। तो हमारा जो बात करूं बच्चों में है क्लोरोबेंजीन की, ये हमारा हेलोएरीन है। तो इसके अंदर क्या होता है कि अगर आपको पता है बच्चों, जैसे हमारा बेंजीन के ऊपर जो भी ग्रुप होता है, अगर वो डोनेटिंग ग्रुप होता है तो वो अटैक कराता है ऑर्थो और पैरा पर, अगर वो विड्रॉइंग ग्रुप होता है तो वो अटैक कराता है मेटा पर। लेकिन हेलोजन्स के केस में क्या होता है, हेलोजन्स का हमारा एक स्पेशल केस होता है। हेलोजन्स के अंदर क्या होता है बच्चों, हेलोजन्स हमारे दोनों तरह काम करते हैं, डोनेटिंग की तरह भी विड्रॉइंग की तरह भी, क्योंकि इनके पास लोन पेयर होता है। आपको फिर से बता रहा हूँ, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड और ये लोन पेयर की वजह से रेजोनेंस होती है, रेजोनेंस की वजह से ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की तरह काम करता है और इसको बोलते हैं प्लस आर इफेक्ट दिखाता है। ठीक है बच्चों, रेजोनेंस की वजह से क्या दिखाता है, प्लस आर इफेक्ट, मतलब डोनेटिंग की तरह काम करता है। और बच्चों क्योंकि ये क्लोरीन हमारा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की तरह काम करता है, क्लोरीन हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, फ्लोरीन क्लोरीन ग्रुप 17 हेलोजन्स हमारे इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को पुल करते हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को उल्टा खींचते हैं, जिसकी वजह से हम बोलते हैं माइनस आई इफेक्ट दिखाता है।
तो बच्चों हेलोजन्स हमारे एक स्पेशल केस होते हैं जिनके अंदर वो डोनेटिंग इफेक्ट भी होता है, प्लस आर रेजोनेंस की वजह से वो प्लस आर दिखाते हैं, और इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन इसे खींचते हैं तो माइनस आई दिखाते हैं। और बच्चों आप याद रखेंगे जब भी प्लस आर और माइनस आई हो रहा हो तो ओवरऑल इफेक्ट हमेशा प्लस आर का ज़्यादा होता है, और प्लस आर का इफेक्ट ज़्यादा होने का मतलब क्या है, ये डोनेटिंग की तरह काम कर रहा है। और डोनेटिंग की तरह काम करेगा तो किस तरह, कहाँ पर अटैक कराएगा, ये अटैक कराएगा बच्चों ऑर्थो पर और पैरा पर। तो इसका सिंपल सा रीजन हो गया बच्चों कि why chlorine is electron withdrawing, chlorine electron withdrawing की तरह काम करता है, लेकिन फिर भी ये ऑर्थो और पैरा पर अटैक क्यों कराता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग क्यों है, क्योंकि इसके अंदर दो इफेक्ट होते हैं, प्लस आर और माइनस आई, लेकिन प्लस आर का इफेक्ट हमेशा माइनस आई से ज़्यादा होता है, इसलिए डोनेटिंग की तरह काम करता है। और कहाँ पर अटैक कराता है ये, ऑर्थो और पैरा पर अटैक कराता है बच्चों। उसके बाद ये हमारे बच्चों कंप्लीट हो गए हैं हेलो एल्केन हेलो एरीन के। उसके बाद हम करते हैं बच्चों एल्कोहल फिनॉल ईथर चैप्टर्स के क्वेश्चंस। <clears throat> पहला क्वेश्चन है बच्चों हमारा एल्कोहल फिनॉल ईथर का, why alcohols are soluble in water. Alcohols water में सॉल्यूबल क्यों होते हैं? बिकॉज मैंने बताया था कोई भी वाटर में चीज़ सॉल्यूबल तब होती है जब वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करती है। तो alcohols are soluble in water because they form hydrogen bonds with water. ठीक है बच्चों। Second, why alcohols have greater boiling point than haloalkanes. Alcohols का बॉइलिंग पॉइंट हेलो एल्केन से ज़्यादा क्यों होता है? इसलिए ज़्यादा होता है बच्चों क्योंकि एल्कोहल्स के अंदर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। एल्कोहल्स के अंदर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, जबकि हेलो एल्केन्स में नहीं होती, सिंपल एल्केन्स में भी नहीं होती, इसलिए एल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। थर्ड क्वेश्चन बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट कि why phenol is more acidic than alcohol. जो फिनॉल होता है वो ज़्यादा एसिडिक क्यों होता है एल्कोहल से? फिनॉल एल्कोहल से ज़्यादा एसिडिक इसलिए होता है बच्चों क्योंकि फिनॉल के अंदर हाइड्रोजन आयन निकलने के बाद बनता है phenoxide ion which is resonance stabilise. आपको पता है बच्चों फिनॉल होता है बेंजीन के ऊपर OH, यहाँ से बच्चों यहाँ से इसके अंदर क्या होता है, कोई भी चीज़ एसिडिक तब होती है जब वो हाइड्रोजन आयन रिलीज करती है, जब वो हाइड्रोजन आयन देती है। तो यहाँ से बच्चों क्या निकल जाता है, यहाँ से H पॉजिटिव निकल जाता है जब, तो बेंजीन के ऊपर आ जाता है O नेगेटिव, और O नेगेटिव का मतलब है फिनॉक्साइड आयन बोलते हैं बच्चों इसको। और आप देख सकते हैं double bond, single bond, negative charge, या डबल बॉन्ड या सिंगल बॉन्ड या नेगेटिव चार्ज, ये कैसा है बच्चों हमारा, ये फिनॉक्साइड आयन है। फिनॉक्साइड आयन के अंदर क्या होती है बच्चों, रेजोनेंस होती है, और रेजोनेंस की वजह से ये ज़्यादा एसिडिक होता है, स्टेबलाइज रहता है रेजोनेंस की वजह से। हम कोई भी चीज़ किसी को तब देते हैं जब देने के बाद भी हम स्टेबल रहें, तो ये हाइड्रोजन आयन इसलिए दे पा रहा है बच्चों क्योंकि हाइड्रोजन आयन देने के बाद इसमें रेजोनेंस होती है तो ये स्टेबल रहता है। ठीक है बच्चों, तो इसलिए हमारा फिनॉल ज़्यादा एसिडिक होता है एल्कोहल से, क्योंकि एल्कोहल के अंदर हमारा हाइड्रोजन आयन देने के बाद जो एल्कोक्साइड आयन बनेगा वो स्टेबल नहीं होगा, लेकिन फिनॉल के अंदर जो हाइड्रोजन आयन देने के बाद फिनॉक्साइड आयन बनेगा वो स्टेबल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, फोर्थ हमारा अल्कोहल फिनॉल ईथर का, why ortho nitrophenol is more acidic than orthomethoxyphenol. बच्चों मैंने कई बार बताया हुआ है, आपको वीडियोस में भी बताया हुआ है, क्लासेस में भी बताता रहता हूँ मैं कि कभी भी एसिडिक का क्वेश्चन आए तो आप ये देखें कि विड्रॉइंग ग्रुप कौन सा है। अब आपसे जैसे कंपेयर करवा रहा है बच्चों हमसे ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में और ऑर्थोमेथॉक्सीफिनॉल में। अब ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल कौन सा होता है बच्चों, ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल होता है बेंजीन के ऊपर OH और ये NO2, ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है। और ऑर्थोमेथॉक्सीफिनॉल कौन सा होता है बच्चों, ऑर्थोमेथॉक्सीफिनॉल होता है बेंजीन के ऊपर OH और यहाँ पर OCH3, ये मिथॉक्सी है। अब इनमें से बच्चों जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो तो एसिडिक करेक्टर बढ़ाएगा और डोनेटिंग ग्रुप एसिडिक करेक्टर घटाता है। तो क्यों <clears throat> विड्रॉइंग ग्रुप हमारा एसिडिक करेक्टर इसलिए बढ़ाते हैं बच्चों क्योंकि वो हाइड्रोजन आयन का निकलना ईजी कर देते हैं। तो NO2 group electron withdrawing है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का पता कैसे लगा बच्चों, जिन N डबल बॉन्ड हो, सिंगल बॉन्ड होता है, जिनके अंदर भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड आ रहा हो कहीं पर भी, वो विड्रॉइंग की तरह काम करते हैं ज़्यादातर। तो हमारा ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल ऑर्थोमेथॉक्सीफिनॉल से ज़्यादा एसिडिक इसलिए है क्योंकि ये NO2 group electron withdrawing है और विड्रॉइंग ग्रुप एसिडिक करेक्टर को बढ़ा देता है बच्चों, हाइड्रोजन आयन का निकलना ईजी कर देता है बच्चों, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें last question alcohol phenol ether का, कि preparation of ethers by acid dehydration of secondary tertiary alcohol is not suitable method. अगर हम ईथर्स बनाते हैं बच्चों, ईथर बनाने का हमारा एक मेथड ये भी होता है। ईथर बनाने के बेसिकली बच्चों पूरी organic chemistry में दो ही मेथड है हमारे। एक मेथड तो हमारा आपको पता है विलियमसन सिंथेसिस ऑफ ईथर, जो सब बच्चे जानते हैं, R X plus RONA R O R plus N A X, पता होगा बच्चों आपको। जो विलियमसन सिंथेसिस ऑफ ईथर होती है बच्चों हमारी, विलियमसन सिंथेसिस ऑफ ईथर के अंदर हमारी ईथर की फॉर्मेशन होती है। तो एक तो ईथर बताएंगे उसको भी, विलियमसन सिंथेसिस ऑफ ईथर से ईथर बनता है, और एक बनता है बच्चों अगर हम एल्कोहल के अंदर C H three C H two O H, हमारी बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है डिहाइड्रेशन रिएक्शन, अगर कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four डाल देते हैं, अलग अलग टेम्परेचर पर होती है, 443 केल्विन पर तो इसके अंदर एल्कीन बनता है, लेकिन 413 केल्विन पर ईथर बनता है। तो ये कहना चाह रहा है कि जो एल्कोहल है अगर उसका डिहाइड्रेशन करें, वाटर निकाल के ईथर बनाएं, तो वो सेकेंडरी और टर्शरी के लिए वो सुटेबल मेथड नहीं है। क्यों नहीं है सुटेबल मेथड बच्चों? इसलिए सुटेबल मेथड नहीं है क्योंकि सेकेंडरी और टर्शरी के अंदर हमारी स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाती है। स्टेरिक हिंड्रेंस होती है बच्चों, भीड़ भाड़ की वजह से रुकावट आ जाती है, और भीड़ भाड़ की वजह से रुकावट आ जाती है तो वहाँ पर एलिमिनेशन जो है वो ज़्यादा ईजी हो पाता है, मतलब वो रिएक्शन प्रॉपरली हो नहीं पाती है बिकॉज ऑफ स्टेरिक हिंड्रेंस। तो आप बता देंगे कि सेकेंडरी और टर्शरी के लिए डिहाइड्रेशन से ईथर बनाना आसान नहीं है, सुटेबल मेथड नहीं है, इसलिए नहीं है क्योंकि वहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस हो जाती है बच्चों। बच्चों अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा हो, क्लियर ना हो पा रहा हो, तो इसको बार बार देखें, इस वीडियो को बार बार ऊपर नीचे करके <coughs> सॉरी।
बच्चों पाँच से सात नंबर की organic chemistry आपकी इसी वीडियो से तैयार हो जाएगी, इस बात की मुझे पूरी उम्मीद है। तो बच्चों इसको बार बार अगर आपको क्लियर नहीं हो पा रही, कोई चीज़ याद नहीं हो पा रही है, तो इस वीडियो को बार बार रिवाइज करें, बार बार सुनें। नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों हमारा aldehyde ketones and carboxylic acid. हमारी एल्डिहाइड कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड हमारा जो चैप्टर है बच्चों, उससे हमारे क्या क्या रीजनिंग के क्वेश्चन बन सकते हैं वो देखें। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, why aldehydes are more reactive than ketones towards nucleophilic addition reactions. बच्चों पहली बात तो जो एल्डिहाइड और कीटोन्स हैं आप ध्यान रखें वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस देते हैं। जब भी हम एल्डिहाइड और कीटोन्स की रिएक्शंस करते हैं, जब भी हम एल्डिहाइड और कीटोन्स की रिएक्शन करते हैं बच्चों, तो हम दो तरह से रिएक्शंस करते हैं। एक तो एल्डिहाइड और कीटोन की रिएक्शन करते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस विद, एक तो हम एल्डिहाइड और कीटोन्स की रिएक्शन करते हैं विद लॉस ऑफ वाटर और एक करते हैं विदाउट लॉस ऑफ वाटर। तो बच्चों ये कहना चाह रहा है कि जो एल्डिहाइड और कीटोन्स हैं उनकी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस के अंदर जो एल्डिहाइड्स है वो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं बजाय कि कीटोन। कैसे होती हैं बच्चों रिएक्शन? जैसे हमारा H C double bond O H, ये हमारा एल्डिहाइड है, इनके पास कोई न्यूक्लियोफाइल आया, न्यूक्लियोफाइल का मतलब एन यू का मतलब न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल का मतलब जिस पर कैसा चार्ज होता है बच्चों, नेगेटिव चार्ज होता है। अब होता है क्या है बच्चों, किसी भी कंपाउंड में डबल या ट्रिपल बॉन्ड हो, उसके साथ कोई रिएक्ट करने आ रहा हो तो पहले उसका बॉन्ड शिफ्ट होता है। ये बॉन्ड शिफ्ट होगा ऑक्सीजन के पास, क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज़्यादा है, तो इस पर तो नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब होता क्या है बच्चों, नेगेटिव वाला न्यूक्लियोफाइल पॉजिटिव वाले के पास चला जाता है और हमारी जो रिएक्शन होती है वो होती है न्यूक्लियोफाइल एडिशन रिएक्शन। ये एल्डिहाइड और कीटोन्स में होती है। अब क्या होता है बच्चों, अब आपको पता है कि जो एल्डिहाइड्स होते हैं बच्चों, एल्डिहाइड्स के अंदर हमारा एल्डिहाइड्स की बात करें अगर हमारा, तो एल्डिहाइड्स के अंदर बच्चों सी डबल बॉन्ड ओ जो होता है, एक ग्रुप कार्बोनिल ग्रुप बोलते हैं इसको, इसके तरफ एक तरफ सी एच थ्री रह सकता है और एक तरफ एच रह सकता है, या दोनों तरफ एच रह सकते हैं। लेकिन जो कीटोन होगा बच्चों, कीटोन के अंदर कंपलसरी है सी डबल ओ के दोनों तरफ क्या होने चाहिए, सी एच थ्री होने चाहिए। तो आप देखें बच्चों, कीटोन के अंदर दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स आ रहे हैं हमारे, और जबकि एल्डिहाइड के अंदर केवल एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। तो होता क्या है बच्चों, जब शिफ्टिंग होगी इस पर नेगेटिव आएगा, इस पर पॉजिटिव आएगा। तो होता क्या है बच्चों, जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हैं वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स क्या करेंगे, इस पॉजिटिव चार्ज को डिमिनिश कर देंगे, इस पॉजिटिव चार्ज को डिक्रीज कर देंगे, कम कर देंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हमारे नेगेटिव चार्ज डोनेट करेंगे, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, और इस पर चार्ज कैसा है, पॉजिटिव। तो नेगेटिव पॉजिटिव क्या होता चला जाएगा बच्चों, न्यूट्रल होता चला जाएगा। और न्यूक्लियोफाइल जो हमारा था, न्यूक्लियोफाइल जिसको हम अटैक करा रहे थे बच्चों, जो हम न्यूक्लियोफाइल ले रखा था उस पर कैसा चार्ज था? न्यूक्लियोफाइल पर नेगेटिव चार्ज था। तो नेगेटिव वाला तो कभी भी पॉजिटिव वाले पे तब अटैक करेगा जब उसको पॉजिटिव मिलेगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स क्या कर रहे हैं बच्चों? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स तो पॉजिटिव चार्ज को घटा रहे हैं, क्योंकि आपको देखा जैसे कि कीटोन के अंदर क्या था बच्चों, C H three C double O C H three, यहाँ पर हमारे दो दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स आ गए, तो वो यहाँ पर कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज को नहीं रहने देंगे क्योंकि डोनेटिंग ग्रुप्स आ गए। अब पॉजिटिव, इसका मतलब क्या है बच्चों, जो डोनेटिंग ग्रुप्स हैं वो रिएक्टिविटी को डिक्रीज करते हैं क्योंकि वो न्यूक्लियोफाइल का अटैक डिफिकल्ट कर देते हैं। इसीलिए बच्चों आप देख सकते हैं कीटोन के अंदर दो डोनेटिंग ग्रुप हैं, एल्डिहाइड के अंदर सिर्फ एक डोनेटिंग ग्रुप होता है या एक भी नहीं होता। तो इसीलिए हमारे जो बच्चों एल्डिहाइड्स हैं वो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं हमेशा कीटोन से। एक रूल भी बताता हूं मैं, डी थ्री, डी थ्री का मतलब पहले डी से डोनेटिंग, दूसरे डी से डिक्रीज और तीसरे डी से डिफिकल्ट। मतलब जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं वो रिएक्टिविटी को, एल्डिहाइड और कीटोन्स की रिएक्टिविटी को डिक्रीज कर देते हैं क्योंकि वो न्यूक्लियोफाइल का अटैक डिफिकल्ट कर देते हैं। इसलिए हमेशा एल्डिहाइड ज़्यादा रिएक्टिव होंगे किससे, कीटोन से। ठीक है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे और क्वेश्चन भी बनेंगे, वो दिखाता हूं मैं आपको कैसे कैसे बनते हैं इससे और क्वेश्चंस। जैसे कि हमारा क्वेश्चन है बच्चों, <clears throat> arrange the following in increasing order of their reactivity towards nucleophilic addition reactions. इनको हमें अरेंज करना है reactivity towards nucleophilic addition reactions. तो बच्चों ऐसे भी कह देते हैं arrange the following in increasing order of their reaction with H C N. H C N आपको पता हो तो हाइड्रोजन साइनाइड के साथ साइनोहाइड्रीन बनता है, रिएक्शन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन ही होती है, तो बात एक ही है। तो इसके अंदर हमें वही चीज़ देखनी है बच्चों, जहां भी डोनेटिंग ग्रुप आएगा वहां पर रिएक्टिविटी कम होगी, जितने ज़्यादा डोनेटिंग ग्रुप उतनी कम रिएक्टिविटी। जैसे आप देख सकते हैं बच्चों इथेनल, प्रोपेनल, प्रोपेनॉन और ब्यूटेनॉन। इथेनल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? इथेनल का फॉर्मूला हो जाएगा C H three C H O. Propanal का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? प्रोपेनल का फॉर्मूला हो जाएगा बच्चों, प्रोपेनल का फॉर्मूला हो जाएगा C H three C H three C H two C H O. ठीक है बच्चों, ऐसे ही हमारा है प्रोपेनॉन। प्रोपेनॉन मतलब कीटोन हो गया, एसीटोन। प्रोपेनॉन का फॉर्मूला क्या होगा बच्चों? प्रोपेनॉन का फॉर्मूला होगा हमारा C H three C H three C O C H three. और ऐसे ही बच्चों एक है हमारा ब्यूटेनॉन। ब्यूटेनॉन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? ब्यूटेनॉन में एक सी सी और आ जाएगा, चार वाला हो जाएगा। तो आप देखें बच्चों इसके अंदर कौन सा सबसे ज़्यादा कम रिएक्टिव होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा? सबसे ज़्यादा रिएक्टिव इथेनल ही होगा, क्योंकि इसके अंदर एक ही सी एच थ्री ग्रुप है। अब आप कहोगे कि सी एच थ्री एक ही एल्काइल ग्रुप है, एक ही डोनेटिंग ग्रुप है, लेकिन इस वाले के अंदर भी एक ही एल्काइल ग्रुप है, डोनेटिंग, एक ही डोनेटिंग ग्रुप है, लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा है, इसमें दो कार्बन है, इसमें एक कार्बन है। पहली बात तो बच्चों आप ये देख लें, ये एल्डिहाइड है सी एच ओ, ये भी एल्डिहाइड है, और ये क्या है, कीटोन। तो एल्डिहाइड ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, मैंने बताया कीटोन से, लेकिन एल्डिहाइड के अंदर भी कम रिएक्टिव कौन सा होगा, जिसके पास डोनेटिंग ग्रुप बड़ा है। तो आप देख सकते हैं बच्चों, इथेनल का मतलब दो कार्बन, उसके बाद प्रोपेनल का मतलब तीन कार्बन, दोनों एल्डिहाइड हैं, तो दोनों एल्डिहाइड हैं तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव तो एल्डिहाइड ही होंगे। लेकिन इन दोनों में भी ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा, इथेनल वाला, जिसके पास दो कार्बन है, इसका मतलब दो, और उसके बाद प्रॉप का नंबर आएगा तीन कार्बन वाला। उसके बाद ये दोनों दोनों कीटोन है बच्चों, प्रोपेनॉन और ब्यूटेनॉन। प्रोप का मतलब तीन कार्बन और ब्यूट का मतलब चार कार्बन, दोनों कीटोन है, मतलब एल्डिहाइड से तो कम रिएक्टिव हैं, लेकिन उनके अंदर भी जो सबसे ज़्यादा, जो, जो सबसे कम रिएक्टिव होगा वो ब्यूटेनॉन होगा, क्योंकि चार कार्बन है। तो सिंपल सी बात होगी बच्चों, सबसे नंबर वन पर इथेनल आ जाएगा, नंबर टू पर हमारा प्रोपेनल आ जाएगा, नंबर थ्री पर प्रोपेनॉन आ जाएगा और नंबर चार पर ब्यूटेनॉन आ जाएगा। इस तरीके से बच्चों हम कर सकते हैं इनको, वही चीज़ें काम करेंगी सब, बस आपको इतने सी बात ध्यान रखनी है <clears throat> कि जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वहाँ पर हमारा acid electron donating groups reactivity को डिक्रीज करेंगे और विड्रॉइंग ग्रुप इंक्रीज करेंगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस में। सिमिलरली बच्चों ये वाला क्वेश्चन भी आप खुद कर लेंगे, एक बार देख लेंगे। <clears throat> एनसीईआरटी क्वेश्चन है, यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट काम करेगा बिल्कुल एज इट इज। हमारा थर्ड क्वेश्चन हमारा aldehyde ketones and carboxylic acid का कि why carboxylic acids are stronger acid than alcohols. जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं वो अल्कोहल से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और फिनॉल से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। आप बच्चों ध्यान रखें, कार्बोक्सिलिक एसिड का सरनेम ही एसिड है, तो organic chemistry के जो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं वो कार्बोक्सिलिक एसिड ही होते हैं, सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड ही होते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर फिनॉल आते हैं और तीसरे नंबर पर अल्कोहल्स आते हैं। सिमिलरली बच्चों बॉइलिंग पॉइंट भी सबसे ज़्यादा हमारा जो होता है वो कार्बोक्सिलिक एसिड का ही होता है, अल्कोहल से भी ज़्यादा होता है। अल्कोहल के अंदर भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, लेकिन कार्बोक्सिलिक एसिड हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने के साथ साथ डाइमर बनाते हैं, मतलब दो तरफ से हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं। तो हम ये कह सकते हैं बच्चों कार्बोक्सिलिक एसिड का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो अल्कोहल से भी ज़्यादा होता है। और सॉरी, अब हम क्वेश्चन करना जा रहे हैं कि कार्बोक्सिलिक एसिड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों है अल्कोहल से और या फिर फिनॉल से। वो इसका रीज़न बच्चों ये है, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि फिनॉल ज़्यादा एसिडिक होते हैं अल्कोहल से, क्योंकि फिनॉल के अंदर हमारा फिनॉल ज़्यादा एसिडिक होते हैं अल्कोहल से, क्योंकि फिनॉल के अंदर हमारा रेजोनेंस की वजह से, फिनॉल के अंदर रेजोनेंस की वजह से फिनॉल के अंदर बच्चों ये फिनॉल होता था बेंजीन के ऊपर ओ एच, यहाँ से हाइड्रोजन आयन निकलता था तो यहाँ पर बेंजीन के ऊपर ओ नेगेटिव बनता था, तो इसको हम बोलते थे फिनॉक्साइड आयन, रेजोनेंस की वजह से स्टेबलाइज होते थे ये। सिमिलरली बच्चों कार्बोक्सिलिक एसिड भी हमारे क्या होते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं हमारे, जैसे कि आर C double O O H. तो इसमें भी हाइड्रोजन को एसिड है तो बच्चों एसिड क्या करेगा, हाइड्रोजन आयन निकालेगा, एच पॉजिटिव निकालेगा। तो यहाँ से जब एच पॉजिटिव निकलता है तो बनता क्या है बच्चों, आर सी, ये हमारा डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर ओ नेगेटिव आ जाता है, और इसको बोलते हैं बच्चों हम कार्बोक्सिलेट आयन, कार्बोक्सिलेट आयन। तो बच्चों जो कार्बोक्सिलेट आयन होता है वो रेजोनेंस की वजह से स्टेबलाइज होता है, फिनॉक्साइड आयन से भी ज़्यादा स्टेबलाइज होता है फिनॉल के। और आपको पता है अल्कोहल में तो जो एल्कोक्साइड आयन बनता है हाइड्रोजन आयन बन के बनने के बाद, हाइड्रोजन आयन निकलने के बाद वो तो स्टेबल होता ही नहीं है। तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड कौन से, सबसे ज़्यादा कौन होते हैं ऑर्गेनिक में स्ट्रॉन्ग, कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं बच्चों। सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं क्योंकि हाइड्रोजन आयन निकलने के बाद जो कार्बोक्सिलेट आयन बनता है, जो कार्बोक्सिलेट आयन बनता है वो रेजोनेंस की वजह से बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज होता है, वो रेजोनेंस की वजह से बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज होता है, फिनॉल से भी ज़्यादा स्टेबलाइज होता है, जो कि फिनॉक्साइड आयन बनता है फिनॉल में उससे भी ज़्यादा स्टेबलाइज होता है। इसलिए सबसे ज़्यादा strong, strong acid carboxylic acid होते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है बच्चों वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट ऑर्गेनिक में कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है, क्योंकि वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो करता ही करता है, साथ में डायमर बनाता है, मतलब दो तरह से हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है। जो लास्ट क्वेश्चन है बच्चों इस चैप्टर का हमारा एल्डिहाइड कीटोन्स का, ये वो है they are the two N H two groups in semi carbazone. Semi carbazone बच्चों, सेमी कार्बाजाइड होता है हमारा एक, जो वाटर रिमूव करने के बाद सेमी कार्बाजोन बनता है। तो बच्चों सेमी कार्बाजाइड का फॉर्मूला होता है N H two C O, N H two, N H C O N H two, ये होता है बच्चों N H two N H C O N H two, ये फॉर्मूला होता है हमारा सेमी कार्बाजाइड का। तो ये कहता है बच्चों कि इसके अंदर there are two N H two groups in semi carbazide, however only one is involve in the formation of semi carbazone. लेकिन जब वाटर रिमूव करा के हम सेमी कार्बाजोन बनाते हैं तो उसमें सिर्फ एक एच टू ही इन्वॉल्व रहता है, मतलब ये वाला एच टू बच्चों वाटर रिमूव करने के लिए यूज होता है, ये वाला एच टू यूज नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये वाला जो एच टू जिस के साथ जुड़ा है वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहता है, इसलिए ये वाटर निकालने काम नहीं आता। सिर्फ एक ही एच टू यूज होता है वाटर निकालने के सेमी कार्बाजोन के, क्योंकि एक ही हमारा अवेलेबल हो पाता है, क्योंकि दूसरा वाला जो एन एच टू का एच टू है वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहता है, वो वाटर निकालने के सेमी कार्बाजोन नहीं बनाता है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे क्वेश्चंस थे रीजनिंग के aldehyde ketones and carboxylic acid के। उसके बाद बच्चों हम आते हैं लास्ट टॉपिक पर, लास्ट चैप्टर पे हमारा अमाइंस जो चैप्टर है हमारा। बच्चों एक क्वेश्चन जो मैंने अमाइंस को आप बेसिक करेक्टर है वो इस वीडियो में डिस्कस नहीं करा है, वो अलग से आप कर सकते हैं अमाइंस का बेसिक करेक्टर, तो उसका अमाइंस का बेसिक करेक्टर जरूर कर लीजिएगा। अगर organic chemistry का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कहूँ तो वो उसमें से एक है, अमाइंस का बेसिक करेक्टर। अब अमाइंस के रीजनिंग क्वेश्चंस जो हम कर रहे हैं बच्चों, पहला क्वेश्चन है हमारा among amines order of boiling point is. सबसे ज़्यादा जो बॉइलिंग पॉइंट होता है अमाइंस के अंदर बच्चों वो वन डिग्री अमाइन का होता है, प्राइमरी का आर एन एच टू। दूसरे नंबर पर आते हैं हमारे टू डिग्री अमाइन यानी कि आर एन एच आर, और तीसरे नंबर पर आते हैं थ्री डिग्री अमाइन यानी कि आर एन आर और ये आर। अच्छा, पहचानेंगे कैसे बच्चों वन डिग्री अमाइन है? जिसके अंदर एन एच टू हो वो वन डिग्री, जिसके अंदर एन एच हो वो टू डिग्री, जिसके अंदर सिर्फ एन हो वो थ्री डिग्री। तो प्राइमरी अमाइन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों प्राइमरी अमाइन के अंदर दो हाइड्रोजन अवेलेबल रहते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए। टू डिग्री के अंदर सिर्फ एक हाइड्रोजन रहता है एन एच का एच हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए, और थ्री डिग्री के अंदर कोई हाइड्रोजन नहीं होता हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए। इसलिए सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट प्राइमरी अमाइन का, उसके बाद टू डिग्री अमाइन का, उसके बाद थ्री डिग्री अमाइन का। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, P K B value of aniline is more than methyl amine. जो एनिलीन की पी के बी वैल्यू है वो मिथाइल अमाइन से ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है बच्चों? पी के बी वैल्यू इसलिए ज़्यादा है क्योंकि बच्चों जो एनिलीन होता है, एनिलीन होता है बेंजीन के ऊपर एन एच टू, ठीक है बच्चों, और मिथाइल अमाइन का फॉर्मूला होता है C H three N H two, ठीक है बच्चों। अब कभी भी कहे कि पी के बी वैल्यू किसी की ज़्यादा है तो पी के बी वैल्यू का मतलब ज़्यादा होने का मतलब उसका हमें बताना है कि उसका बेसिक करेक्टर कम क्यों है। अगर पी के बी वैल्यू कम बता रहा है तो उसका हमें बताना है कि उसका बेसिक करेक्टर ज़्यादा क्यों है बच्चों, क्योंकि बेसिक करेक्टर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है पी के बी वैल्यू। तो ये कह रहा है बच्चों एनिलीन की पी के बी वैल्यू ज़्यादा क्यों है, इसका मतलब एनिलीन का बेसिक करेक्टर कम क्यों है। बेसिक करेक्टर डिपेंड करता है बच्चों इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप पर। अगर इलेक्ट्रॉन डोनेशन वहां पर आसानी से हो रहा है तो बेसिक करेक्टर ज़्यादा होगा। बाकायदा मैंने अभी बताया था जो एसिडिक करेक्टर है उसमें देखना पड़ता है हमें विड्रॉइंग ग्रुप, जितना ज़्यादा होंगे उतना ज़्यादा एसिडिक करेक्टर होगा, लेकिन बेसिक करेक्टर के अंदर हमें जितने ज़्यादा डोनेटिंग ग्रुप होंगे या हमारा लोन पेयर होगा उतना ज़्यादा बेसिक होता है। अब हमारा प्रॉब्लम क्या है बच्चों, जो एरोमेटिक अमाइंस होते हैं जैसे कि हमारा एनिलीन, जो एरोमेटिक अमाइंस होते हैं जैसे कि हमारा एनिलीन हमारा एरोमेटिक अमाइन है बच्चों, वो हमेशा कम बेसिक होते हैं मिथाइल अमाइन जैसे कि एलिफेटिक अमाइन से, इसलिए कम बेसिक होते हैं बच्चों। जैसे ये एन एच टू हो गया और ये हमारा methyl amine C H three N H two हो गया, क्योंकि इनके अंदर जो लोन पेयर होता है एन का वो रेजोनेंस के अंदर चला जाता है, वो डोनेशन के लिए अवेलेबल नहीं रहता। तो सीधी सी बात है बच्चों, एनिलीन हमारा कम बेसिक है, एनिलीन हमारा कम बेसिक है मिथाइल अमाइन से। क्यों कम बेसिक है एनिलीन मिथाइल अमाइन से? क्योंकि उसका लोन पेयर कहाँ चला जाता है, रेजोनेंस में चला जाता है, डोनेशन के लिए अवेलेबल नहीं रहता। और एरोमेटिक अमाइंस कम बेसिक होते हैं एलिफेटिक अमाइन से, ऐसे भी आ सकता है। और या फिर दूसरी तरह से मैंने बताया दिया कि पी के बी वैल्यू एनिलीन की ज़्यादा क्यों है, क्योंकि उसका बेसिक करेक्टर कम है, और बेसिक करेक्टर कम क्यों है, क्योंकि उसका लोन पेयर डोनेशन के लिए अवेलेबल नहीं होता, रेजोनेंस में चला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, question number three, when nitration of aniline does, जब भी हम नाइट्रेशन करते हैं एनिलीन का, there is formation of meta product, there is formation of substantial amount of meta product. ऐसा क्या होता है बच्चों, एनिलीन जो होता है, एनिलीन में बच्चों हमारा डोनेटिंग ग्रुप होता है, एनिलीन के अंदर जो एन एच टू ग्रुप होता है वो डोनेटिंग होता है। ये एनिलीन की बात करें बच्चों अगर हम, तो एनिलीन के अंदर जो एन एच टू ग्रुप होता है वो डोनेटिंग होता है। तो डोनेटिंग की वजह से और हाईली डोनेटिंग होता है, इसको ऑर्थो पे अटैक कराना चाहिए या फिर पैरा पे कराना चाहिए, लेकिन ये मेटा प्रोडक्ट भी बनाता है थोड़ा सा। क्यों बनाता है? क्योंकि बच्चों अगर हमें नाइट्रेशन करना है तो नाइट्रेशन करने के लिए मुझे डालना पड़ता है कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four और कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री। तो होता क्या है बच्चों, ये H two S O four के साथ रिएक्ट कर जाता है, क्योंकि ये हमारा एनिलीन मैंने अभी बताया बेस है, और H two S O four क्या है हमारा एसिड। एसिड और बेस मिलकर क्या बना लेते हैं, सॉल्ट बना लेते हैं। और वो सॉल्ट कौन सा बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं ये वाला बेंजीन के ऊपर जो आता है बच्चों, बेंजीन के ऊपर आ जाता है N H three positive H S O four negative, इसका नाम होता है एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट। और इस पर पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की तरह काम करता है, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की होने की वजह से ये मेटा पर भी अटैक करवाता है, थोड़ा सा मेटा प्रोडक्ट भी बनाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत आता है बच्चों, सैंपल पेपर में भी आया हुआ है। तो इसका आंसर ये है, क्योंकि हमारा नाइट्रेशन के दौरान during the nitration aniline reacts with the sulphuric acid, aniline is base and sulphuric acid is H two S O four acid, तो they form the salt anilinium hydrogen sulphate, anilinium hydrogen sulphate, anilinium hydrogen sulphate NH3 positive HSO4 negative, which is withdrawing in nature, therefore it forms meta product. ये इसका आंसर है बच्चों। <clears throat> नेक्स्ट अगर हम बात करें बच्चों, नेक्स्ट हमारा जो है आ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा ही है, aniline does not undergo Friedel Craft reaction. Very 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 important question बच्चों। एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन क्यों नहीं देता? तो एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन इसलिए नहीं देता क्योंकि बच्चों वही रीजन है सेम टू सेम जो अभी मैंने आपको बताया, क्योंकि आपको पता है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस कराने के लिए जैसे एनिलीन बेस है और फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कराने के लिए चाहे मुझे फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन कराना है या फ्रीडल क्राफ्ट एसिटाइलेशन कराना है, तो मुझे जैसे मुझे फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन कराना है तो मुझे क्या डालना पड़ेगा, C S three C L in presence of anhydrous A L C L three. तो बच्चों फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के लिए हमें A L C L three जरूर डालना होता है। अब वही चीज़ है, एनिलीन बेस है, A L C L three होता है बच्चों हमारा लुईस एसिड, तो एसिड और बेस मिलके दोनों सॉल्ट बना लेते हैं और रिएक्शन आगे प्रोसीड नहीं हो पाती। तो एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन इसलिए नहीं देता बच्चों क्योंकि एनिलीन बेस है और फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में A L C L three use होता है, विच एसिड एंड बेस तो both react and form salt, इसलिए एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस नहीं देता है बच्चों। और अब हम आ गए हैं बच्चों लास्ट क्वेश्चन पर इस ऑर्गेनिक के रीजनिंग के। Gabriel phthalimide synthesis is preferred for primary amines. जो गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस है वो प्राइमरी अमाइंस बनाने के काम आती है, सिर्फ सेकेंडरी या टर्शरी अमाइंस या एरोमेटिक अमाइंस बेसिकली बनाने के काम नहीं आती। तो aromatic amines Gabriel phthalimide reaction से क्यों नहीं बनते? इसलिए नहीं बनते बच्चों क्योंकि एरोमेटिक अमाइंस जब बनाने की हम कोशिश करते हैं तो एरोमेटिक अमाइंस के अंदर मुझे हेलो एरीन लेना पड़ता है गैब्रियल थैलामाइड रिएक्शन में, और हेलो एरीन का आपको पता ही है बेसिक प्रॉब्लम क्या है, double bond, single bond, lone pair, conjugate system, resonance. Resonance की वजह से इसमें डबल बॉन्ड आ जाता है और डबल बॉन्ड आना आपको पता है डबल बॉन्ड की वजह से ही ये बहुत कम रिएक्टिव होता है। बताया था अभी क्वेश्चन मैंने कि why haloarenes are less reactive than haloalkanes towards the nucleophilic substitution reactions, या फिर why haloarenes are very less reactive than haloalkanes. तो सिंपल सी बात है बच्चों, अगर हमें एरोमेटिक अमाइन बनाना है गैब्रियल सिंथेसिस, गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस से, तो मुझे हेलो एरीन लेना पड़ता है और हेलो एरीन के अंदर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है ड्यू टू रेजोनेंस। इस वजह से भी बच्चों ये हमारा डबल बॉन्ड होने की वजह से ये हमारा बॉन्ड ब्रेक नहीं हो पाता और रिएक्शन नहीं देता। तो Gabriel phthalimide reaction does not occur, does not use for preparation of aromatic amine, it is used for only preparation of primary amines, because, uh, to prepare aromatic amine we will have to take the haloarene which has the partial double bond character due to resonance. तो ये बच्चों सारे क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए, organic chemistry की पूरी रीजनिंग कंप्लीट हो गई है। तो बच्चों इसको बार-बार, अगर आपको क्लियर नहीं हो रही है, आपके माइंड में पिक्चर क्लियर नहीं है, तो इस वीडियो को बार-बार देखें। 5 से 7 नंबर का, हो सकता है उससे भी ज़्यादा नंबर का आपको पेपर यहाँ से मिले। Thank you very much.